जय हिंद स्टूडेंट्स, I hope कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और आप सभी की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। इन दिनों यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी के लिए एनसीईआरटी की क्लासेस शुरू की गई हैं, जिसमें हम सिक्स क्लास के एनसीईआरटी पर अभी फोकस किए हैं और उसमें भी सबसे पहला सब्जेक्ट चूज किए हैं हिस्ट्री। हिस्ट्री में चार चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं और आज हम पांचवा चैप्टर पढ़ने वाले हैं। इस पांचवें चैप्टर में क्या है हम आगे देखते हैं। सबसे पहले आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि फर्स्ट टाइम अगर आप एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं तो आपको थोड़ा समय लगेगा, तो इसलिए पेशेंस, थोड़ा धैर्य रख करके आगे बढ़ना, क्योंकि आपको हर एक सब्जेक्ट का डीप नॉलेज चाहिए। समझदारी के साथ आप जो भी अपना समय पढ़ाई के लिए दे रहे हैं तो उस समय की वैल्यू निकलनी चाहिए, तो उसी को ध्यान में रखते हुए आप आगे बढ़ें। सबसे पहले देखते हैं कि इस चैप्टर का नाम क्या है। तो इस चैप्टर का नाम है राज्य, राजा और एक प्राचीन गणराज्य। मतलब कि इस चैप्टर में हम राजा के बारे में, राज्य के बारे में और प्राचीन गणराज्य के बारे में जानेंगे। एग्जाम के बेस पर जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट होंगी हम वहाँ पर टिक करते जाएंगे, बताते जाएंगे कि आपके सिविल सर्विस एग्जाम के अकॉर्डिंग या पीसीएस एग्जाम के अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट है, और बाकी चीज़ें जो जरूरी नहीं है वो भी हम बताते जाएंगे कि किसे किसे आपको स्किप कर देना है, केवल एक बार पढ़ना है, कहानी को जानना है और उसे स्किप करना है। ठीक है, ये बात तो आपको पता ही होगा कि जब एनसीईआरटी की क्लासेस में सबसे पहला चैप्टर शुरू होता है तो किसी स्टूडेंट या किसी बच्चे के मन में कुछ सवाल होता है और उसी के साथ यहाँ पर चैप्टर शुरू होता है। यहाँ पर एक स्टूडेंट के मन में जो सवाल है उसका जो टॉपिक है वो है चुनाव से रिलेटेड। जब शंकरन, यहाँ पर जो शंकरन है वो एक स्टूडेंट है, एक आ, बच्चा है जिसके मन में इस टाइप के सवाल आते हैं। उठा तो उसने देखा कि उसके नाना नानी वोट डालने जा रहे थे। दरअसल वे चुनाव केंद्र पर सबसे पहले पहुंचना चाहते थे। शंकरन जानना चाहता था कि आखिर वे इतने उत्साहित क्यों हैं, उत्साहित मतलब खुश क्यों हैं, क्यों वहां पर जल्दी जल्दी जा करके और फिर ऐसा लग रहा कोई त्योहार मनाना हो या कोई मिलने आने वाला हो, कुछ उनको मिलना हो, इस टाइप से क्यों बिहेव कर रहे हैं। तो उसके नाना जी ने उसे जल्दी में समझाने की कोशिश की और कहा, आज हम अपने शासकों का चुनाव करने जा रहे हैं। तो यहाँ पर से अब हमारा चैप्टर शुरू होता है। कुछ लोग शासक कैसे बने, ये इसका हेडलाइन है। तो यहाँ पर लगभग 50 वर्षों से हम अपने शासकों का चुनाव मतदान के जरिए करते आ रहे हैं, लेकिन बहुत पहले लोग शासक वैसे बनते थे। कैसे बनते थे पता नहीं। करीब 3000 साल पहले कुछ लोग बड़े-बड़े यज्ञों को आयोजित कर राजा के रूप में प्रतिष्ठित हो गए। मतलब ये है कि पहले लोग जो जिनके पास ज़्यादा संपत्ति थी, शक्ति थी, उन्होंने क्या किया, कोई बड़े-बड़े यज्ञ किए और उस यज्ञ के माध्यम से वो राजा बने।
केवल यज्ञ किए, उसके अलावा और कुछ नहीं किए। जैसे कि अश्वमेध यज्ञ। अब ये अश्वमेध यज्ञ क्या है? अगर आपने कुछ पौराणिक धार्मिक कथा सुने होंगे या देखे होंगे, जैसे कि आजकल नाटक में चलता है, तो उसमें अश्वमेध यज्ञ की बात आती है। जैसे कि आप रामायण ही देख लो, उसमें भी आएगा, श्री कृष्ण देखेंगे उसमें भी आएगा, महाभारत देखेंगे उसमें भी ये बात आती है। तो आखिर ये अश्वमेध यज्ञ क्या है, आपके मन में सवाल आया? चलिए आज हम सबसे पहले इसे ही जानते हैं। एक ऐसा ही आयोजन था अश्वमेध यज्ञ। इसमें एक घोड़े को राजा के लोगों की देखरेख में स्वतंत्र विचरण के लिए छोड़ दिया जाता था। इस घोड़े को किसी दूसरे राजा ने रोका तो उसे वहां अश्वमेध यज्ञ करने वाले राजा से लड़ाई करनी पड़ती थी। अगर उन्होंने घोड़े को जाने दिया तो इसका मतलब होता था कि अश्वमेध यज्ञ करने वाला राजा उनसे ज्यादा शक्तिशाली था। इसके बाद उन राजाओं को यज्ञ में आमंत्रित किया जाता था। यह यज्ञ विशिष्ट पुरोहित द्वारा संपन्न किया जाता था। इसके लिए उन्हें उपहारों से सम्मानित किया जाता था। अश्वमेध यज्ञ करने वाला राजा बहुत शक्तिशाली माना जाता था और यज्ञ में आमंत्रित सभी राजा उसके लिए उपहार लाते थे। तो हमने बात की कि अगर आपने टीवी सीरियलों में रामायण देखी, महाभारत देखी, तो वहाँ पर अश्वमेध यज्ञ जैसे शब्द का यूज होता है, उसमें दिखाया जाता है। तो अगर आपके मन में पहले सवाल नहीं था तो आप कम से कम एग्जाम की तैयारी के दौरान इस चीज़ को जान लें, क्योंकि एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ेंगे तो वहाँ पर भी ये सब चीज़ें पढ़ेंगे। जब वैदिक काल के बारे में पढ़ेंगे तो भी आप अश्वमेध यज्ञ के बारे में पढ़ेंगे। तो अश्वमेध यज्ञ क्या है, ये तो वैसे डायरेक्टली अपने शब्दों में लिखा हुआ है, लेकिन फिर से हम एक बार अपनी भाषा और अपने लैंग्वेज में बताते हैं। पहले क्या करते थे, जो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली पावरफुल राजा रह करता था तो वो एक यज्ञ का आयोजन करता था। उस यज्ञ में क्या होता था कि वो अपने किसी एक खास घोड़े को बढ़िया से तैयार करके और कुछ सैनिक उसके साथ होते थे, राजा के सैनिक, और घोड़ा जहां तक चलना चाहता था, जैसे जैसे चलते जाता था उसे जाने दिया जाता था। जब राजा के फील्ड से वो बाहर चले जाता था, दूसरे राजा के फील्ड में चले जाता था, तो अगर कोई राजा उस घोड़े को रोकता था तो इसका मतलब होता था कि आप यहाँ पर नहीं आ सकते हैं। और दूसरी चीज ये हुआ करता था कि जो राजा रहा करता था, जिस राजा ने अश्वमेध यज्ञ कराया है या करवा रहा है, उस राजा के साथ दोनों राजा की वहां पर लड़ाई होगी। और अगर वो राजा जहां पर घोड़ा पहुंच चुका है, उसके फील्ड में पहुंच चुका है, और अगर उसे नहीं रोका जाता है तो इसका मतलब ये है कि वो राजा ये मानता है कि देखिए जो राजा अश्वमेध यज्ञ करवा रहा है वो सबसे ज्यादा शक्तिशाली है, मुझसे ज्यादा शक्तिशाली है, तो यहाँ पर वो उसके अधीन के टाइप हो जाता है। और फिर उस राजा को आमंत्रित किया जाता है कि आप आइए अश्वमेध यज्ञ में शामिल हो जाइए। और ऐसा ही चलता था। जो अश्वमेध यज्ञ रहा है वो पुरोहितों के द्वारा आयोजित किया जाता था और जो पुरोहित हुआ करते थे ना, वही एक तरीके से वो ब्राह्मण ही हुआ करते थे जो यज्ञ करवाते थे और उन्हें उसके बदले उपहार मिलता था। तो अश्वमेध यज्ञ क्या है ये आप जाने रहें। एग्जाम में भी पूछा जाता है, कई सारे आप एग्जाम की तैयारी करेंगे तो उसमें ज्यादातर से पूछा जाता है और नॉर्मली भी आपको पता हो। इन सभी आयोजनों में राजा का मुख्य स्थान होता था। उसे राज सिंहासन या बाघ की खाल के लिए एक विशेष आसन पर बैठाया जाता था। तो यहाँ पर बाघ की खाल का एक विशेष आसन होता था या राज सिंहासन होता था। युद्ध क्षेत्र में राजा का सारथी ही उसका सहचर होता था। यज्ञ के अवसर पर वह राजा की विजयों तथा अन्य गुणों का गान करता था। अच्छा, तो यहाँ पर क्या होता था कि जो युद्ध, जब युद्ध होता था तो राजा के साथ जो सारथी हुआ करता था, वो जब यज्ञ होता है तो वहां पर राजा का गुणगान किया करता था। राजा के सगे संबंधी, खासकर उसकी रानियों और पुत्रों को भी कई छोटे-छोटे अनुष्ठान करने होते थे। अन्य सारे आमंत्रित राजाओं का काम सिर्फ बैठकर यज्ञ की पूरी प्रक्रिया को देखना भर था। राजा के ऊपर पुरोहित पवित्र जल के छिड़काव के साथ-साथ अन्य कई अनुष्ठान कराता था। विष अथवा वैश्य जैसे सामान्य लोग उपहार लाते थे। इससे पहले के चैप्टर में आपने पढ़ा होगा कि जो सामान्य जन होते थे उन्हें विष या वैश्य भी कहा जाता था। तो वही जो लोग कह रहे हैं कि जो सामान्य लोग थे, विष थे, वैश्य थे, वो लोग उपहार लाते थे, जिन्हें पुरोहित शूद्र मानते थे। उन्हें कई अनुष्ठानों में शामिल नहीं किया जाता था। जो विष और वैश्य माने जा रहे हैं, जो पुरोहित रहा करते थे वो उन्हें शूद्र मानते थे, उन्हें नहीं छूते थे और कई सारे पूजा पाठ में उन्हें शामिल नहीं किया करते थे। तो यहाँ पर आपको इन चीजों को नॉर्मली जानना है, लेकिन यहाँ पर देखिए विष, वैश्य, पुरोहित उन्हें शूद्र मानते, ये लाइन जो है थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है एग्जाम के बेस पे। बाकी सारी चीजें नॉर्मल है, एक बार पढ़ेंगे आपके दिमाग में बैठ जाएगा, बार बार पढ़ने की जरूरत भी नहीं है। अब बात आती है वर्ण। वर्ण क्या है, कैटेगरी। यहाँ पर वर्ण की बात चल रही है। तो देखिए उस समय चार सामाजिक वर्ग थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एवं शूद्र। ब्राह्मणों का काम वेदों का अध्ययन अध्यापन था और यज्ञ करना था, जिसके लिए या जिनके लिए उन्हें उपहार मिलता था। क्षत्रियों का काम युद्ध करना और लोगों की रक्षा करना। वैश्यों का काम खेती, पशुपालन और व्यापार था और शूद्रों का काम अन्य तीनों वर्गों की सेवा करना था। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जनरली पीसीएस एग्जाम में पूछा जाता है। यूपीएससी भी कभी-कभी सरल लैंग्वेज में या कभी-कभी कठिन स्टेटमेंट के माध्यम से भी पूछ लेता है। तो ये आपको फोकस करना है सिविल सर्विस एग्जाम के हिसाब से।
इसके बाद यहाँ पर ये एक इमेज है। अब इस इमेज के बारे में इमेज के ऊपर लिखा हुआ है, इस पर देखते हैं कि क्या है। चित्रित धूसर पात्र, तो ये जो पात्र है इसमें चित्र बने हुए हैं कुछ इस प्रकार से, ऐसा ऐसा डिजाइन है जो हो सकता है कि आपको उसमें दिखाई दे रहा है या नहीं, लेकिन फिर भी देख रहे हैं इसमें चित्र बने हुए हैं। काफी टाइम हो गया तो उतने अच्छे से क्लियर नहीं है। इस तरह के पात्र में ज्यादातर थालियां और कटोरियां ही मिली हैं। जो चित्रित टाइप के हैं वो ज्यादातर थालियां और कटोरियां हैं। ये पात्र बहुत ही पतली सतह के सुंदर और चिकने हैं। शायद इसका प्रयोग खास मौकों पर महत्वपूर्ण लोगों को भोजन परोसने के लिए किया जाता था। नॉर्मली याद रखना है, लेकिन हो सकता है कि चित्रित धूसर पात्र का उपयोग क्या था ये आपको पता होना चाहिए, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये एग्जाम के बेस पर इस चीज को शॉर्ट में थोड़ा सा याद रखना। अब बात करते हैं जनपद के बारे में। जनपद से रिलेटेड कई सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, ध्यान रखना। महायज्ञों को करने वाले राजा अब जन के राजा ना होकर जनपदों के राजा माने जाने लगे। पहले जन के राजा हुआ करते थे, अब जनपद के राजा। जनपद का शाब्दिक अर्थ जन के बसने की जगह होता है, ये आपको ध्यान रखना है। जनपद का शाब्दिक अर्थ है जन के बसने की जगह। कुछ महत्वपूर्ण जनपद मानचित्र एक दिया हुआ है, उसमें दिखाए गए हैं। पुरातत्वविदों ने, आर्कियोलॉजिस्ट थे, इन जनपदों की कई बस्तियों की खुदाई की। दिल्ली में पुराना किला, उत्तर प्रदेश में मेरठ के पास हस्तिनापुर, ये पुराना किला आपको याद रखना है, दिल्ली का पुराना किला, उत्तर प्रदेश में मेरठ के पास ये हस्तिनापुर और एटा के पास अतरंजी खेड़ा इनमें प्रमुख है। ये पुरातत्वविदों ने जनपदों की जगह पर खुदाई की हुई है, तो ये दो तीन जगह हैं जिनका नाम आया हुआ है। खुदाई से पता चलता है कि लोग झोपड़ियों में रहते थे और मवेशियों तथा अन्य जानवरों को पालते थे। ये चावल, गेहूं, धान, जौ, दालें, गन्ना, तिल और सरसों जैसी फसलें उगाते थे। तो इतनी चीजें आपको पता चली। अब हम आगे बढ़ते हैं। लोग मिट्टी के बर्तन भी बनाते थे, इनमें कुछ धूसर और कुछ लाल रंग के होते थे। जनपद के टाइम में जो लोग हुआ करते थे मिट्टी के बर्तन बनाते थे, झोपड़ियों पे रहते थे, कुछ फसल उगाते थे, मवेशियों का पालन करते थे और इनमें से कुछ बर्तन लाल रंग के और कुछ धूसर रंग के होते थे। तो ये चीजें कुछ विशेषताओं के तौर पर आपको याद रखना है। एग्जाम के बेस पर ये स्टेटमेंट के तौर पर आपसे पूछा जा सकता है। इन पुरा स्थलों में कुछ विशेष प्रकार के बर्तन मिले हैं जिन्हें चित्रित धूसर पात्र के रूप में जाना जाता है। जैसा कि इनके नाम से स्पष्ट है, इन बर्तनों पर चित्रकारी की गई है। यह आमतौर पर सरल रेखाओं या ज्यामितीय आकृतियों के रूप में है।
ये लाइन इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। ये कैसे कि चित्रित धूसर पात्र किस लिए यूज होता था, हम पहले बात कर लिए, लेकिन इसमें जो आकृतियां थी वो किस प्रकार से थी, ये स्टेटमेंट के माध्यम से आपसे पूछा जा सकता है। जो प्रीलिम्स के क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप के होते हैं उसमें कि आप बताइए कौन सा कथन सत्य है, और ये लाइन लिख सकता है कि आमतौर पर सरल रेखाओं और ज्यामितीय आकृतियों के रूप में होता था। क्या जो पात्र हुआ करते थे उसमें चित्र धूसर पात्र में, तो ये सत्य है या नहीं, तो आप पता होगा तो आप सही लगाएंगे, हाँ ऐसा है। इसके बाद महाजनपद, अभी हम जन फिर जनपद, उसके बाद अब महाजनपद के बारे में पढ़ रहे हैं। करीब 2500 साल पहले कुछ जनपद अधिक महत्वपूर्ण हो गए। पहले काफी सारे जनपद थे, उनमें से जो जो जनपद सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गए वो आगे चल करके महाजनपद बन जाते हैं, उन्हें ही महाजनपद कहा जाने लगा। मानचित्र में देखेंगे कुछ महाजनपदों के बारे में। अधिकतर महाजनपदों की एक राजधानी होती थी। जितने भी महाजनपद बने उनकी अपनी एक राजधानी थी। कई राजधानियों में किलेबंदी की गई थी, अर्थात इनके चारों ओर लकड़ी, ईंट या पत्थर की ऊंची दीवारें बनाई गई थी। तो ये विशेषता आपको थोड़ा सा याद रखना है कि जो जनपद थे वही आगे चल के इम्पोर्टेंट हुए, महाजनपद बने। जो महाजनपद थी उनकी अपनी एक राजधानी थी, उस राजधानी के आसपास वाले पूरे एरिया को या उस कहो कि उस राजधानी को सुरक्षित रखने के लिए चारों ओर लकड़ी, ईंट या पत्थरों की दीवारें बनाई गई थी। ये आपको ध्यान रखना है स्टेटमेंट के तौर पर सिविल सर्विस एग्जाम के हिसाब से। और जो चीजें आप सिविल सर्विस एग्जाम के हिसाब से याद रखेंगे वो आपके पीसीएस में भी काम आएगा। हम बार बार बात कर रहे थे कि मानचित्र में, मैप में हमें देखना है महाजनपद के बारे में। तो यहाँ पर नदी वदी सब दिखाया गया है, इसके साथ ही इसमें कुछ महत्वपूर्ण जनपद और महाजनपद और नगर भी हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले नदियों को देखना, कावेरी नदी, पेन्नार नदी, तुंगभद्रा नदी, कृष्णा नदी, गोदावरी नदी, यहाँ तक चर्चा में है इतनी सारी नदियां। टोटल कितने हैं? तीन दो पांच नदियां हैं। इसके बाद ताप्ती नदी, नर्मदा नदी, महानदी, गंगा नदी, ब्रह्मपुत्र नदी और उसके बाद यमुना नदी, ब्यास नदी, चेनाब नदी, रावी नदी, सतलुज नदी, इधर झेलम नदी और ये हुआ सिंधु नदी, इधर काबुल। जितने टिक आप देख रहे हैं ये केवल नदियां हैं। एक बार हमने इस पर पढ़ के बता दिया केवल नदियां हैं। अब हमें जनपद और महाजनपद नगर पर ध्यान देना है।
अवंती और उज्जैन ये एक ही जगह है। कौशाम्बी राजगृह ये एक जगह है, मगध एक जगह, वैशाली एक ही जगह, वज्जी, अंग, कौशल, हस्तिनापुर और पांचाल, कुरु, ये सारे जगह हैं जो क्या हैं, जनपद, महाजनपद और नगर के रूप में। कुछ ही जनपदों को यहाँ पर दर्शाया गया है। यहीं पर आपको आगे बता दिया जाएगा कि कितने जनपद थे और कितने महाजनपद थे, ताकि आप सिविल सर्विस एग्जाम के अकॉर्डिंग उसे याद कर पाएं। अब हम देखते हैं कि कितने महाजनपद थे। तो टोटल 16 महाजनपद थे। कौन-कौन से हैं? काशी, कुरु, अंग, कौशल, मगध, वज्जी, मल्ल, चेदी। इसके अलावा वत्स, पांचाल, मत्स्य, सूरसेन, अश्मक, अवंती, गांधार और कंबोज। ये आपको एग्जाम के बेस पर याद रखना है क्योंकि महाजनपद 16 महाजनपद के बारे में पूछता है। इसके बाद क्या है, ऐसा लगता है कि लोगों ने अन्य राजाओं के आक्रमण से डरकर अपनी सुरक्षा के लिए इन किलों का निर्माण किया। ऐसा लगता है। कुछ राजा अपनी राजधानी के चारों ओर विशाल, ऊंची और प्रभावशाली दीवार खड़ी कर अपनी समृद्धि और शक्ति का प्रदर्शन भी करते थे। सुरक्षा के लिए भी और समृद्धि के लिए भी, प्रदर्शन के लिए भी। इस तरह से किले के अंदर रहने वाले लोगों और उस क्षेत्र पर नियंत्रण रखना भी सरल हो जाता था। इस तरह की विशाल दीवार बनाने के लिए व्यापक योजना की आवश्यकता थी और लाखों की संख्या में ईंटों और पत्थरों का इंतजाम करना पड़ता था। हजारों स्त्री पुरुषों और बच्चों ने इसके लिए अथक परिश्रम किया होगा। इनके लिए संसाधनों की आवश्यकता पड़ी होगी। ये अनुमान लगाया जा रहा है कि जब इतनी बड़ी दीवारें इतने बड़े क्षेत्र में बनाई गई हैं किलेबंदी के तौर पे, तो जाहिर सी बात है बहुत सारा श्रम लगा होगा, संसाधन लगे होंगे, समय लगा होगा और उसके अलावा ईंट पत्थर लगे होंगे वो अलग। तो इतना यहाँ पर विचार किया जा रहा है। ये तो नॉर्मल ही है, बाकी आप इसे नॉर्मली ही सुनिए, जहाँ पर एग्जाम के लिए जरूरी है हम तुरंत टिक करके बताते जाते हैं। ये है किले की दीवार है, देखिए क्या लिखा हुआ है, कौशाम्बी किले की दीवार। ये कौशाम्बी किले की दीवार है। यह चित्र आधुनिक उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद के पास मिली ईंट की दीवार का अवशेष है। इसके एक भाग का निर्माण संभवतः 2500 साल पहले हुआ था। तो अभी भी आपको अगर देखना हो तो कौशाम्बी चले जाना, कौशाम्बी के किले को, उसकी कुछ भाग जो बचे हुए हैं वो आप अभी भी देख पाएंगे कि। अब इसके आगे हम अपने चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं। देखिए, अब राजा सेना रखने लगे थे। पहले क्या था, वो सेना नहीं रखते थे। जैसे जैसे किलाबंदी करने लग गए, महाजनपद बन गया, तो वो अब अपनी सेना रखने लगे। सिपाहियों को नियमित वेतन देकर पूरे साल रखा जाता था।
टाइम टाइम पर वेतन देके, जैसे कि अभी चलता है। कुछ भुगतान संभवतः आहत सिक्कों के रूप में होता था, तो सेना को आहत सिक्कों के रूप में भुगतान होता था। ये आहत सिक्के क्या है ये हम आगे चल करके देखेंगे। इसके बाद चैप्टर में अगला टॉपिक है कर। कर के बारे में हम जानते हैं, ठीक है। महाजनपदों के राजा विशाल किले बनवाते थे। अब बड़े-बड़े किले बनवाते थे और बड़ी सेना रखते थे, इसलिए उन्हें प्राचुर संसाधन की आवश्यकता होती थी। मतलब कि भरपूर, प्राचुर शब्द का यहाँ मतलब है कि भरपूर, जितनी आवश्यकता है उतने संसाधन की जरूरत तो रही होगी, थोड़े मोड़े संसाधनों से कुछ नहीं हुआ होगा। अब किलेबंदी करनी है तो जाहिर सी बात है उसकी चिनाई करना होगा, ईंटें लगानी होगी, छपाई करनी होगी, श्रम की भी जरूरत रही होगी, तो इसके लिए इसके लिए उन्हें कर्मचारियों की भी आवश्यकता होती थी। अतः महाजनपदों के राजा लोगों द्वारा समय समय पर लाए गए उपहारों पर निर्भर न रहकर अब नियमित रूप से कर वसूलने लगे। यहाँ पर यह कहा गया है कि पहले तो जो अश्वमेध यज्ञ होता था, उसके बाद लोग अपनी खुशी से राजा को कुछ ना कुछ उपहार दे देते थे। अब उतने में तो राजा का काम चलेगा नहीं, किला बनवाना है और अपनी सुरक्षा के लिए, अपनी प्रतिष्ठा के लिए जब इतना खर्चा है तो कहीं ना कहीं से कुछ तो पैसा आना चाहिए उस टाइम के हिसाब से। तो उस टाइम पर इन्होंने क्या किया, जो राजा रहा करते थे, अब एक टाइम बना दिया कि इतने टाइम पर लोग मुझे उपहार के तौर पर या कर के तौर पर ये चीज़ देंगे ही देंगे। तो जो नियमित कर दिया गया उसे यहाँ पर टैक्स कहा गया या कर कहा गया। तो किन किन चीज़ों पर कर लगाया गया ये आप जान लें, ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। फसलों पर लगाए गए कर, कारीगरों के ऊपर लगाए गए कर, पशुपालकों को जानवरों या उनके उत्पाद के रूप में कर देना पड़ता था, व्यापारियों को सामान पर कर देना पड़ता था, आकेटकों तथा संग्राहकों को जंगल से प्राप्त वस्तुएं देनी होती थी। तो ये आपको याद रखना है कि पहले के टाइम पर या महाजनपद में जब राजा रहते थे तो उस टाइम पर किस टाइप से स्टार्ट में टैक्स लगाया गया और किन किन चीज़ों पे। ये स्टेटमेंट के माध्यम से आपको बोला जा सकता है, आपसे पूछ सकते हैं, पता होना चाहिए ये पांच चीज़ें: फसलों पर कर, कारीगर के ऊपर, पशुपालकों और के जानवरों और उनके द्वारा जो उत्पाद हैं, व्यापारियों के सामान, आकेटकों और संग्राहकों के लिए तो सामान ही देना होता था कर के रूप में। ये फोकस करना है, ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद कृषि में परिवर्तन, किस प्रकार से कृषि में परिवर्तन हुआ ये भी हम आगे देखते हैं। इस युग में कृषि के क्षेत्र में दो बड़े परिवर्तन आए। हल के फाल अब लोहे के बनने लगे थे। आप गांव में आज भी देखे होंगे, नहीं देखे हैं तो जाकर के एक बार देखिए किसान किस तरीके से आज भी हल का यूज करते हैं, उसी तरीके से पहले भी था। तो हल में जो फाल लगा है वो अभी लोहे का यूज होता है, पहले वो लकड़ी का हुआ करता था, अब वो हल के फाल किसके, लोहे के होने लग गए हैं।
अब कठोर जमीन को लकड़ी के फाल की तुलना में लोहे के फाल से आसानी से जोता जा सकता था। इससे फसलों की उपज बढ़ गई और दूसरे लोगों ने धान के पौधों का रोपण शुरू किया। खेतों में बीज छिड़क कर धान उपजाने के बजाय धान की पौध तैयार कर उनका रोपण शुरू किया। और अब पहले की तुलना में बहुत ज़्यादा पौधे जीवित रह जाते थे, इसलिए पैदावार भी ज़्यादा होने लगी। किसी न किसी के दिमाग में ये विचार आया होगा या कुछ तो ऐसा देखे होंगे, तभी तो इनका दिमाग चला कि जो धान के पौधे हैं अगर उनको एक बार तैयार किया जाता है, नर्सरी तैयार की जाती है, उसके बाद एक एक पौधे को थोड़े से कुछ कुछ दूरियों में लगाया जाता है, तो उसके बाद क्या होता है कि वो पौधा बहुत मजबूत और अच्छे से तैयार होता है और उसमें फसल और उसमें बीज भी बहुत अच्छे आते हैं। तो ये लोगों को पता चला और यहीं से धान की रोपाई शुरू होती है। इसके बाद है नेक्स्ट टॉपिक सूक्ष्म निरीक्षण। सूक्ष्म निरीक्षण में हम सबसे पहले देखने वाले हैं मगध के बारे में। मानचित्र में हमने मगध देखा है, जो मगध है वो बिहार वाला एरिया है। लगभग 200 साल के भीतर मगध सबसे महत्वपूर्ण जनपद बन गया था। जिस टाइम पर जनपद बात चल रही थी उसी टाइम पर 200 साल बाद लगभग महाजनपद बन गया मगध। और गंगा सोन जैसी नदियां मगध से होकर बहती थीं। ये का यातायात, खा जल वितरण और गा जमीन को उपजाऊ बनाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण थी। इसका मतलब है कि जो गंगा और सोन नदियां हैं, ये तीन टॉपिक पर या ये कहो कि तीन बातों पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। एक चलने के लिए, यातायात के लिए, एक जल वितरण के लिए, लोगों तक जल पहुंचाने के लिए, पानी पहुंचाने के लिए और जमीन को उपजाऊ बनाने के लिए बहुत जरूरी थी। मगध का एक हिस्सा जंगलों से भरा था। इन जंगलों में रहने वाले हाथियों को पकड़कर उन्हें प्रशिक्षित कर सेना के काम में लगाया जाता था। ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ध्यान रखना, याद करने की जरूरत नहीं है। ये एक बार आप पढ़ेंगे, थोड़ा सा ध्यान मन लगा के अगर पढ़ेंगे तो चीजें थोड़ी याद रहेंगी। यही नहीं, जंगलों से घर, गाड़ियां और रथ बनाने के लिए लकड़ी मिलती थी। इसके अलावा इस क्षेत्र में लौह अयस्क की खदानें हैं। मगध में जो मगध वाले एरिया जहाँ जंगल थे वहाँ लौह अयस्क की खदानें हैं, मतलब थी भी उस टाइम। ये थोड़ा सा फोकस में याद रखना है। मजबूत औजार और हथियार बनाने के लिए ये बहुत उपयोगी थी। स्टेटमेंट के माध्यम से एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। मगध में दो बहुत ही शक्तिशाली शासक बिंबिसार और अजातशत्रु हुए। अजातशत्रु को अजात शत्रु भी बोलते हैं। तो यहाँ पर मगध में दो सबसे शक्तिशाली बिंबिसार और अजातशत्रु। अन्य जनपदों को जीतने के लिए ये हर संभव साधन अपनाते थे। महापद्मनंद एक और महत्वपूर्ण शासक थे। उन्होंने अपने नियंत्रण का क्षेत्र इस उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम भाग तक फैला लिया था।
अजातशत्रु और बिंबिसार के अलावा एक महापद्मनंद थे, वो भी काफी महत्वपूर्ण शासक थे। और उन वो क्या किए थे, भारत का जो उत्तर पश्चिम वाला एरिया है, उत्तर पश्चिम जैसे कि भारत का ये वाला जो एरिया है ये पूर्व है, ये पूर्व है, ये उत्तर है, ये पश्चिम है और ये दक्षिण है। तो जो ये वाला एरिया है ये उत्तर पश्चिम वाला एरिया है, और इधर महापद्मनंद ने अपना महत्वपूर्ण एरिया बना रखा हुआ था, इस पर कब्जा कर रखा था, जीत रखा था, कुछ भी बोल सकते हो। बिहार में राजगृह जो आधुनिक राजगीर है, कई सालों तक मगध की राजधानी बनी रही। बाद में पाटलिपुत्र जो आज का पटना है वो राजधानी बन गया। तेईस सौ साल से भी पहले की बात है, मेसिडोनिया का राजा सिकंदर विश्व विजय करना चाहता था। अब यहाँ पर से सिकंदर की बात भी आ जाती है। तेईस सौ साल पहले मेसेडोनिया एक जगह, एक मेसेडोनिया जो अपने यहाँ का नहीं है, बाहर का है, अपने इंडिया से बाहर का, उस जगह का वो राजा था सिकंदर, जो पूरे विश्व को, वर्ल्ड को विजय करना चाहता था और इसकी चाहत को लेकर के उसने क्या क्या नहीं किया, बट वो पूरी तरह सफल ना होने पर वह मिस्र और पश्चिम एशिया के कुछ राज्यों को जीतता हुआ भारतीय उपमहाद्वीप में व्यास नदी के किनारे तक पहुँच गया। उसने जब उसने मगध की ओर कूच करना चाहा तो उसके सिपाहियों ने इनकार कर दिया। सिकंदर के सिपाहियों ने इनकार कर दिया। वे इस बात से भयभीत थे कि भारत के शासकों के पास पैदल, रथ और हाथियों की बहुत बड़ी सेना थी। इसके साथ ये भी है कि सिकंदर जो था वो इतनी मेहनत करके मिस्र, फिर पश्चिमी एशिया की तरफ पहुँचा, फिर भारतीय उपमहाद्वीप में पहुँचा, तो एक लंबा टाइम हो चुका था जो सिपाही लड़ लड़ के जीत जीत करके थक चुके थे। उनमें से बहुत सारे सिपाही मर भी गए थे। अब उनकी इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि अब आगे युद्ध करें। और दूसरी चीज़ ये भी था कि लोगों को पता चल चुका था कि जो मगध के शासक हैं बहुत शक्तिशाली हैं, उनके पास बहुत बड़ी सेना है, हम उनके सामने कुछ नहीं कर पाएँगे। तो यहाँ पर जो सिकंदर है, अपना तो ठाने रहता है कि मुझे विश्व विजय करना है, पर यहाँ पर सेना तो परेशान है, तो सेना ने मना कर दिया, और जिसकी सेना ही मना कर दी तो सिकंदर क्या ही कर लेता, तो इसलिए सिकंदर को भी पीछे हटना पड़ा। अब इसके बाद अभी हमने बात किया मगध के बारे में, अब बात कर रहे हैं हम वज्जी के बारे में। ये सेकंड नंबर पे है। मगध एक शक्तिशाली राज्य बन गया था, ये हमने पहले पढ़ा। उसके नजदीक ही वज्जी राज्य था, जिसकी राजधानी वैशाली या बिहार थी।
मगध की राजधानी क्या थी पहले? राजगृह, फिर बाद में पाटलिपुत्र। वज्जी की राजधानी यहाँ पर वैशाली है। यहाँ एक अलग किस्म की शासन व्यवस्था थी जिसे गढ़ या संघ कहते थे। यहाँ पर जो शासन व्यवस्था थी गढ़ या संघ कहते थे। ये याद रखना है एग्जाम के बेस पर, civil service exam, PCS exam, SSC exam सबके लिए इंपॉर्टेंट है। गढ़ या संघ में कई शासक होते थे। इसमें से प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाता था। जो संघ रहता था ये गढ़, उसमें हर व्यक्ति राजा कहलाता था। ये सभी राजा विभिन्न अनुष्ठानों को एक साथ संपन्न करते थे। सभाओं में बैठकर ये बातचीत, बहस, वाद विवाद के जरिए तय करते थे कि क्या करना है और किस तरह करना है। शत्रुओं के आक्रमण से निपटने के लिए वे मिलकर चर्चाएं करते थे। स्त्रियां, दास तथा कम्मकार इन सभाओं में हिस्सा नहीं ले सकते थे। तो यहाँ पर एग्जाम के बेस पर ये इंपॉर्टेंट है। गढ़ क्या है, संघ क्या है, प्राचीन टाइम पर गढ़ और संघ का मतलब क्या होता है, तो उसमें क्या होता था, स्टेटमेंट के माध्यम से पूछ सकता है। ये याद रखना है कि इसमें केवल जो गढ़ और संघ थे, जितने भी व्यक्ति शामिल होते थे वो राजा कहलाते थे या राजा ही हुआ करते थे, मिलकर शासन चलाते थे। जो भी वाद विवाद चर्चा होती थी सब मिलकर करते थे, फिर डिसीजन लेते थे। कौन शामिल नहीं हो सकता? स्त्रियां, दास और कम्मकार, ये लोग शामिल नहीं हो सकते थे। तो ये ध्यान रखना है। अब हम आगे देखते हैं। वज्जी संघ का यह वर्णन दिघ निकाय से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? दिघ निकाय से। दिघ निकाय एक प्रसिद्ध बौद्ध ग्रंथ है जिसमें बुद्ध के कई व्याख्यान दिए गए हैं। इन्हें करीब 2300 साल पहले लिखा गया था। तो यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट दे करके ये भी पूछ सकता है कि ये स्टेटमेंट किस ग्रंथ से लिया गया है, तो आपको याद रखना है ये दिघ निकाय ग्रंथ से लिया गया है। और दिघ निकाय कौन सा ग्रंथ है ये भी पूछ सकता है कि दिघ निकाय किस संबंध, किससे संबंधित है। फिर पूछ सकता है बौद्ध से, जैन से या हिंदू धर्म से, ऐसा करके पूछ सकता है। तो आपको ध्यान रखना है ये बौद्ध ग्रंथ है। दिघ निकाय क्या है ये पूछ सकता है, तो बौद्ध ग्रंथ है, ये आपको याद रखना है। अजातशत्रु और वज्जी संघ, ये भी शॉर्ट में यहाँ पर दिया हुआ है। अजातशत्रु वज्जी संघ पर आक्रमण करना चाहता था। उन्होंने अपने मंत्री वत्सकार को बुद्ध के पास सलाह के लिए भेजा था। किसके लिए? सलाह के लिए बुद्ध के पास वत्सकार को। ये याद रखना, इस शॉर्ट में ये भी पूछ लेता है। ज्यादातर से जो पीसीएस एग्जाम है उसमें इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। बुद्ध ने उनसे पूछा कि क्या वज्जी सभाएं नियमित रूप से होती हैं तथा उनमें सभी सदस्य उपस्थित होते हैं? ये वत्सकार से पूछा था बुद्ध ने।
जब उन्हें पता चला कि ऐसा होता है, उन्होंने कहा कि वज्जीवासी तब तक उन्नति करते रहेंगे जब तक वे पूर्ण और नियमित सभाएं करते रहेंगे। बौद्ध बोलते हैं, बुद्ध बोलते हैं कि सबसे पहले अजातशत्रु के इस मंत्री वत्सकार से पूछते हैं कि क्या नियमित रूप से आप लोग चर्चा करते हैं, सभाएं बैठती हैं जो गढ़ के संग है, गढ़ है संघ है। बोले हाँ सब कुछ तो चलता है नियमित रूप से। तो बोले फिर आप लोग तब तक उन्नति करते रहेंगे। कब तक? जब हमेशा जब जब नियम बना हुआ है उस हिसाब से बैठक होगी, चर्चा होगी, नियमित सभाएं होंगी, उन्नति करेंगे। आपस में मिलजुल कर काम करते रहेंगे, उन्नति करेंगे। पारंपरिक नियमों का पालन करते रहेंगे, उन्नति करेंगे। बड़ों का सम्मान, समर्थन, उनकी बातों पर ध्यान देते रहेंगे, आप उन्नति करेंगे। वज्जी महिलाओं के साथ जोर जबरदस्ती नहीं करेंगे और उन्हें बंधक नहीं बनाएंगे। शहरों और गांवों में चैत्यों का रखरखाव करेंगे। विभिन्न मत अवलंबी संतों का सम्मान करेंगे और उनके आने या जाने पर कोई रोक नहीं लगाएंगे। ये सारी बातें अगर आप एक साथ फॉलो करेंगे तो आप उन्नति करेंगे। ये बातें बताई गई। तो ये चीज़ें, ये लाइन याद रखनी है कि वत्सकार को बौद्ध ने क्या बातें कही थी, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। स्टेटमेंट में आपसे पूछ सकता है। कई शक्तिशाली राजा इन संघों को जीतना चाहते थे, इसके बावजूद उनका राज्य अब से लगभग 1500 साल पहले तक चलता रहा। उसके बाद गुप्त शासकों ने गढ़ और संघ पर विजय प्राप्त कर उन्हें अपने राज्य में शामिल कर लिया, जिसे हम आगे पढ़ेंगे। और यहाँ पर हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। तो बहुत सारी चीज़ें आपने जाना होगा, उनमें से जो चीज़ें हमने बताया कि आपको एग्जाम के बेस पर ये चीज़ें याद रखनी है, तो आप उसको टिक कर लेना और बार-बार रिवीजन जरूर करना। दो तीन बार रिवीजन करेंगे ना टाइम लगा के। जैसे कि अगर आपने इस चैप्टर को आज पढ़ा, शाम को सोने से पहले जो चीज़ें आपने टिक की एक बार फिर पढ़ लेना, एक डेढ़ हफ्ते बाद फिर पढ़ लेना, आपको वो चीज़ याद रहेंगी। फिर एग्जाम के टाइम पर जब जैसे जैसे एग्जाम पास आए तो फिर एक दो बार पढ़ते रहना, दोबारा आपको ये सब चीज़ें रिवाइज करने की फिर ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो आज के लिए केवल इतना ही, मिलते हैं नए क्लास में नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।